Hello learners, welcome to exampreparation. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है एग्ज़ाम आने ही वाले हैं, सो जम के तैयारी कीजिए। और अगर आपको किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन का या फिर किसी पर्टिकुलर टॉपिक का वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। इससे पहले question number one two three और क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ए पार्ट मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ये सब अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक प्रोवाइड कर दूँगी आपको। और आज का क्वेश्चन है write short note on the following around 150 word, और ये आपका 10 मार्क्स कैरी करता है। शॉर्ट नोट पूछा हुआ है आपसे 150 वर्ड्स में और ये 10 मार्क्स ईच है। 10 मार्क्स का मैं पहले करा चुकी हूँ शॉर्ट नोट पार्ट ए। आज पार्ट बी की बात करेंगे। पार्ट बी में जो आपको पूछा गया है वो है आपका organising a portfolio. So portfolio को किस तरीके से ऑर्गेनाइज किया जाता है वो पूछा है आपसे। पोर्टफोलियो को ऑर्गेनाइज करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पोर्टफोलियो क्या होता है, ये किस लिए यूज़ किया जाता है। So portfolio are documents that can show your professional और creative talent in greater detail than resume can show. So portfolio आपका एक डॉक्यूमेंट होता है जो कि रिप्रेजेंट करने के लिए होता है आपके प्रोफेशनल और क्रिएटिव टैलेंट को, जो एज कंपैरिजन रिज्यूमे से ज़्यादा डिटेल कैरी करता है।
तो आप ऐसा कह सकते हैं कि जो पोर्टफोलियो है वो आपका रिज्यूमे का एडवांस वर्जन होता है।
A portfolio is a collection of your best work samples that illustrate your skills and expertise in a particular domain.
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि पोर्टफोलियो एक डॉक्यूमेंट्स होता है और उसमें कलेक्शन होता है आपके बेस्ट वर्क्स के सैम्पल्स का, जो कि आपकी स्किल्स और एक्सपर्टीज़ को इलस्ट्रेट करता है किसी भी पर्टिकुलर डोमेन के लिए।
It helps a potential client understand what you are capable of.
Portfolio help करता है किसी भी क्लाइंट को ये समझने में कि आप किस चीज़ के लिए कैपेबल हैं।
What tools you used and the extent of your expertise in the work you do.
और आपने क्या टूल्स यूज़ किए हैं अपने एक्सपर्टीज़ को इन्हेंस करने के लिए उस पर्टिकुलर वर्क पे। Portfolio statement proofs of awards and recognition, testimonials, references and a portfolio photograph of yourself. Portfolio एक स्टेटमेंट है जहाँ पे आप अवार्ड्स का प्रूफ देते हैं, रिकॉग्नाइजेशन, टेस्टिमोनियल एंड रेफरेंसेस देते हैं आपकी एक फ़ोटोग्राफ के साथ। While deciding on how to create and organize a portfolio, follow these steps to create one और और ऑर्गेनाइज।
जब आप डिसाइड कर लेते हैं कि आपको पोर्टफोलियो बनाना है तो उसके लिए कुछ स्टेप्स होते हैं इम्पॉर्टेंट जो आपको इंक्लूड करने होते हैं। वो स्टेप्स हैं identify your best work sample. सबसे पहले तो आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि आपका बेस्ट वर्क क्या है और उसके कुछ samples. Create a content selection, फिर आपको कंटेंट सेलेक्ट करना होता है जो भी आपको क्रिएट करना है। इंक्लूड योर रिज्यूमे, रिज्यूमे भी इंक्लूड होना चाहिए उसमें क्योंकि ये वास्ट वर्जन है आपका रिज्यूमे का ही। Add a personal statement outlining your professional goal, आपको एक पर्सनल स्टेटमेंट देना होता है जहाँ पे आपको आउटलाइन करना होता है आपके प्रोफेशनल गोल्स को। List out your skills and expertise, इसके बाद आपको कुछ लिस्ट बनानी होती है आपकी स्किल्स की और जिसमें आप एक्सपर्ट होते हैं उन चीज़ों की। Attach sample of your best works, जो भी आपके बेस्ट वर्क्स है उसके सैम्पल्स को भी अटैच करना होता है। नेक्स्ट है include recommendation and testimonials from credible sources. यहाँ पे आपको इंक्लूड करना होता है क्रेडिबल सोर्स से जो भी आपको रिकमेंडेशंस या टेस्टिमोनियल्स मिली हुई होती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका मेंशन एनी अवार्ड्स और recognition that you have receive from your work. किसी भी प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में जब आप काम कर रहे होते हैं तो वहाँ से कुछ अगर आपको अवार्ड्स मिले हुए हैं या कोई सर्टिफिकेट मिला है उस चीज़ को भी आपको यहाँ पे मेंशन करना होता है। ये अवार्ड्स, रिवॉर्ड्स एंड सर्टिफिकेट्स आपकी पर्सनैलिटी को और, और लास्ट जो आपका स्टेप आता है वो है प्रोवाइड रेफरेंसेस। कोई रेफरेंसेस है अगर उनका जो भी आपको अवार्ड्स या रिवॉर्ड्स मिले हुए हैं तो वो भी आपको यहाँ पे अटैच करना होता है। आई होप कि अब आप एबल होंगे इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए कि आप ऑर्गेनाइज कैसे कर सकते हैं पोर्टफोलियो को या कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होता है आपका टेन मार्क्स का, और आई होप आपको ये क्लियर होगा। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी बेनिफिट मिल सके। Keep supporting. Thank you so much for watching this video.